आज बिहार में पदाधिकारियों की बैठक हुई और हम मानिय खेलाश्वति मिश्णा जी की पुन्यति थी पाँच नवंबर को बाकू सभागार में मनाने जा रहे हैं और वहाँ पर हमारे राश्टिय कारेकारी अध्यक्ष क्री जेपी नड़ा जी उस पुन्यति थी के में व्याक्षान देने के लिए आ रहे हैं और उसी के निमित आज हमारी सब भी बैठके हुई हैं और राश्टिय कारेकारी अध्यक्ष जेपी नड़ा जी का बनने के बाद यह प्रत्थम बिहार आग्मन है इसलिए भारत्य जन्ता पार्टी ने उनके स्वागत की व्याद तैयारी की है और जितने भी हमारे कारेकरता है मंडल इस्तर तक वह सभी इस खैलाश जी की पुन्य तिथी पर बापु सभागार में उपस्तित रहेंगे और उसके बाद मानिया राश्टिय कारेकारी अध्यक्ष जी भारते जन्ता पार्टी के प्रदेश पधादिकारियों के साथ और कोल कमिट्टी के साथ बिहार को ले करके व्रिस्तित चर्चा करेंगे धन्यवाद आप लोंगे कोई प्रश्चन को और प्रश्चन जो विशे है रखा है उसी से जुड़ा हो तो ठीक रहेगा तो उससे जुड़ा क्या अध्यारी हो सकता है कि उच्छा कर रहे हैं कि आगे क्या होना है आपके एक निध्रोरी किदायक बंदे है यह भारतिये जनता पाटी किशंगंज से चुनाव लड़ी थी और हर बार से ज्यादा मत उनको प्राप्त हुए हैं यह तो थोड़ा सा वहां सामाजिक समिकरन पक्ष्वे नहीं था लेकित बहुत ही अच्छे धन से हमने किशंगंज का चुनाव लड़ा मैं किशंगंज की जनता का आभारी हूँ जो उन सबों ने हम पर इतना विश्वास किया और जितना वुर्ड दिया उतना इतिहास मैं कभी किशंगंज विधान सर्वा में भारते जनता पार्टी को नहीं मिला था अगले बार फिर हमारा प्रयास रहेगा कि हम जनता की उमिदों पे खरे उतना जो रंदा को लेकर कि क्या है आप उनको अपने आप आजबा में लाएंगे या कि वो इंप्रेटेटी है आप से को मिले हैं आप से मिले नहीं है और सिसिल मुझी उन्हें बढ़ाई लीगी और कहा है कि हमारी ही जीत है कि लोग देखिए व्यास जी भाज़ जनता पार्टी के जिला के उपाध्यक्षते हैं और वो यहां मिलने आए था तो जाहिर बात है उनसे हम लोग मिले हैं और मिलते ही रहेंगे जनता ने जो भी फैसला किया है वो सभी को मनजूर करना चाहिए चाहे वो अपक्ष में हो चाहे विपक्ष में हो पर जनता ने जो अपना वह हम निश्चे तोर पेठी करेंगे। आता है। तो जो भी वेक्ति आता है उन सबों का भाजपा में स्वागत करूगा। झाता है उन सबों का भी वेक्ति दो जाता हैं तो जो जो जाता है। दोका है। एड़ापने करेंगे।